हाँ जी, welcome back to our channel. मैं हूं Gourav Kabra. एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है हर उस स्टूडेंट के लिए जिसके CMA इंटरमीडिएट या फिर फाइनल के एग्जामिनेशंस दिसंबर 2024 में आ रहे हैं। आपके लिए बहुत बढ़िया गुड न्यूज़ है और ये गुड न्यूज़ सिर्फ मेरी तरफ से नहीं है, तो I would not take the entire credit. थोड़ा सा गुड न्यूज़ आपको आपके इंस्टीट्यूट ने भी दिया है। ऐसे तो आपकी मेहनत बढ़ाने का ही काम किया है, लेकिन फिर भी वो गुड न्यूज़ है क्योंकि मेहनत एग्जाम से पहले करनी पड़े और हम कर लें और एग्जाम में उसका फायदा मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ नहीं हो सकता। सो, उन्हीं सब चीज़ों को डिस्कस करने के लिए आज का ये MCQ Mania बोल करके मेरा ये वीडियो आया है। एंड ऑब्वियसली आज का हमारा पूरा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि हम एमसीक्यूज के अराउंड बातचीत करें। हम सभी को बताया कि 2022 का जो Syllabus है, 2022 का Syllabus, उसमें 30 मार्क्स के एमसीक्यू आ रहे हैं। आ रहे हैं तो 15 क्वेश्चन ही है, लेकिन दो दो मार्क्स करके आ रहे हैं। सो ऑब्वियसली उसमें स्कोर करना काफी ज्यादा क्रूशियल है। मेरा पर्सनली ऐसा मानना है कि अगर आप एमसीक्यू में अच्छा स्कोर कर लेते हैं, अच्छा स्कोर होता है anything to the north of 20 और 22, यानी 20 या 22 से ज्यादा ले आएंगे तो वो बेहतर स्कोर होता है। If you are able to do so, then the chance of clearing that particular paper enhances like anything. अब इसी चीज को ध्यान में रखते हुए इंस्टीट्यूट भी चाहता है कि आप ज्यादा मेहनत करो, मैं भी चाहता हूं कि आप ज्यादा मेहनत करो, और इसी के लिए एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है, पूरा सुनना। आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट गुड न्यूज है बेसिकली, और ये इंटर और फाइनल दोनों बच्चों के लिए, तो सुन सकते हैं आप यहाँ पे। पहला जो गुड न्यूज है यार, वो आपके इंस्टीट्यूट ने आपको सामने दे दिया है। इंस्टीट्यूट ने रिसेंटली MCQ बैंक्स बोल करके कुछ इंट्रोड्यूस किया है। अब आप कहेंगे क्या बात कर रहे हैं, हमें तो इसके बारे में जानकारी ही नहीं है। यस, ये जानकारी हासिल होना थोड़ा सा आ, वो भी हो सकता है कि भाई आपने नहीं देखा होगा अभी तक, लेकिन इंस्टीट्यूट ने 7 तारीख से इस पे अपडेट करना शुरू किया था एंड अभी तक फाइनल कैटेगरी में तो अपडेट्स आ ही रहे हैं। सो मैं कह सकता हूं कि ये बहुत ज्यादा पुराना अपडेट नहीं है, 7-8 दिन पहले पहले ये शुरुआत की इंस्टीट्यूट ने, और इंस्टीट्यूट अब आपको क्वेश्चन बैंक्स दे रहा है फॉर एमसीक्यूज। इंटरमीडिएट के लिए सारे पेपर्स के क्वेश्चन बैंक्स ऑलरेडी अपलोडेड हैं एंड फाइनल के लिए धीरे-धीरे अपलोड हो रहे हैं, बट हमारा जो काम का पेपर है उसका अपलोडेड है। तो इनके क्वेश्चन बैंक्स इंस्टीट्यूट ने आपके लिए रख दिया आपके सामने। इसके क्या मायने हैं, कैसे ये आपकी तैयारी को अपग्रेड करेगा, आइए इसके ऊपर चर्चा करते हैं। सबसे पहले आप देखो, यहाँ पे मैं एक समरी बना चुका हूँ ऑलरेडी इन क्वेश्चन बैंक्स का। जैसे कि अगर मैं अपने 4 पेपर्स की बात करूं तो पेपर नंबर 8 कॉस्ट अकाउंटिंग, तो कॉस्ट अकाउंटिंग में जो अब ये क्वेश्चन बैंक इन्होंने ड्रॉप किया है, हालांकि सच बताऊं तो यार presentation is very very awful, इन्होंने टेबल फॉर्मेट में कुछ किया है काम, मुझे तो अच्छा नहीं लगा प्रेजेंटेशन, लेकिन स्टिल क्वेश्चंस तो हैं, उसके ऑप्शंस हैं और करेक्ट आंसर भी है, तो और क्या चाहिए। सो क्वेश्चन बैंक में इन्होंने कॉस्ट अकाउंटिंग में 276 क्वेश्चंस को अब इंक्लूड कर दिया है, which is so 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 amazing. अब इससे बेस्ट पार्ट क्या है कि इससे पहले जो बिट क्वेश्चंस हुआ करते थे इंस्टीट्यूट के, उसमें से 164 क्वेश्चंस थे एंड अब ये 276 क्वेश्चंस हैं। सो डेफिनेटली इसमें कुछ ना कुछ आपको कॉमन क्वेश्चंस मिलेंगे, लेकिन फिर भी कितने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस ऐड हुए हैं क्वेश्चन बैंक में, ये देखने लायक बात है। इसके लिए इंस्टीट्यूट को बहुत बहुत बधाई और बहुत बहुत धन्यवाद भी कि यार आपने इतना कुछ करके दिखाया इंस्टीट्यूट, अ, अपने स्टूडेंट्स के लिए।
नंबर टू एफएमबीडीए की अगर हम बात करें, ये पेपर नंबर 11 है, सीएमए इंटरमीडिएट के ग्रुप टू में आता है। इसकी बात करें तो इसमें 174 क्वेश्चंस इंस्टीट्यूट ने डाले हैं। This is not just with respect to FM, ये एफएम के साथ में बीडीए के भी क्वेश्चंस इंक्लूडेड है। सो 174 अच्छे खासे क्वेश्चंस है और इंस्टीट्यूट ने इंक्लूड कर दिए हैं। इसी के अगेंस्ट अगर हम बिट क्वेश्चंस में जाएं तो 94 क्वेश्चंस पहले एफएम के कैटेगरी में हुआ करते थे। नाउ यहाँ पे एक एस्ट्रिक लगाया है, वो इसलिए क्योंकि मैं कंपैरिजन यहाँ जो कर रहा हूँ वो एकदम बरोबर कंपैरिजन नहीं है। हम एफ एम बी डी ए को कंपेयर कर रहे हैं विथ ओनली एफएम, तो एफएम पहले से 50 मार्क्स का होता था, F M B D A 100 marks का पेपर है, तो एकदम डायरेक्ट कंपैरिजन करना सही नहीं रहेगा। बट फिर भी मुझे ऐसा लगता है कि क्वेश्चन बैंक में कई एडिशनल क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। Then Management Accounting की बात करते हैं। Management Accounting में इंस्टीट्यूट ने 203 क्वेश्चंस डाल रखे हैं क्वेश्चन बैंक में, which is so really good to see. इससे पहले बिट क्वेश्चंस में 83 क्वेश्चंस हुआ करते थे in the Management Accounting part. अब ये भी एक झमेला है, ये भी 2016 का जो Syllabus था उसमें बिट क्वेश्चंस ये लोग पूछते थे और वहां पे 83 questions cost and Management Accounting वाला जो सेक्शन था उसमें था। अब वो जो एरिया है वो Management Accounting से मेल खाता है, लेकिन हालांकि Syllabus बहुत ज्यादा डिफरेंट है, तो ऐसे में वो मेल खाते हुए एरिया का 83 क्वेश्चंस पहले हुआ करते थे, जो कि बढ़ करके 203 क्वेश्चंस हो गए। ये अगेन कंपैरिजन सही नहीं है, इसलिए मैंने एस्ट्रिक लगाया, बट स्टिल इंस्टीट्यूट ने आपके लिए कितना काम किया सोचिए। 203 एमसीक्यू क्वेश्चंस इंस्टीट्यूट ने आपके लिए डाला है। अब आप जाहिर सी बात है सोच रहे होंगे कि ये सारे डाउनलोड कहां से करने हैं, तो ये सारे डाउनलोड करने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना, मैं इंस्टीट्यूट की लिंक डाल दूंगा जहां से आप जाकर के आराम से डाउनलोड कर पाएंगे। आगे आते हैं फाइनल वाले पेपर पे। पेपर नंबर 14 की अगर हम बात करें तो स्ट्रैटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट, ये अपना एसएफएम वाला पेपर है एंड इसमें भी इंस्टीट्यूट ने 159 क्वेश्चंस डाल रखे हैं, जो कि पहले बिट क्वेश्चंस में 114 क्वेश्चंस थे। तो अगेन इधर में भी नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज्यादा हैं, मेरे हिसाब से कॉमन क्वेश्चंस अभी भी मिलेंगे, लेकिन फिर भी एक्स्ट्रा क्वेश्चंस भी अगर हम देखें तो अच्छा इंस्टीट्यूट ने हमें कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चंस डेफिनेटली दिए हैं। अब मेरा ये मानना है कि ये जो कॉमनैलिटी वाली बात है ना, ये बिट क्वेश्चंस और हमारे जो क्वेश्चन बैंक है इसमें बहुत ज्यादा नहीं होंगे। जैसे फॉर इंस्टेंस अगर मैं स्ट्रैटेजिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट की बात करूं तो मेरे हिसाब से 40-45 क्वेश्चन से ज्यादा कॉमन क्वेश्चंस नहीं होने चाहिए between question bank and bit questions. Yes, आप ठीक सुन रहे हो, मेरे ख्याल से 40-45 क्वेश्चन से ज्यादा कॉमन क्वेश्चंस नहीं मिलेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि आपको एग्जाम के लिए ना कि सिर्फ क्वेश्चन बैंक पढ़ना है बल्कि बिट क्वेश्चंस भी पढ़ने हैं। यानी कि मैं ये कह रहा हूं कि आप जो यहाँ पे नंबर्स देख रहे हैं, इन नंबर्स को आप ऐसे मत देखिएगा कि क्वेश्चन बैंक में इतने नंबर्स हैं। मैं ये चाहूंगा कि आप दोनों को जोड़ लें, बिट क्वेश्चंस को भी और क्वेश्चन बैंक को, और उसमें से 50-60 क्वेश्चंस घटा दें तो आप फिर भी अपने एक सटीक नंबर पे पहुंचेंगे। सो, इस हिसाब से अगर मैं बात करूं तो cost accounting itself will have at least at least 350 questions for you. साढ़े तीन सौ यूनिक क्वेश्चंस आपके लिए इंस्टीट्यूट डाल रखा है in the form of question bank and also bit questions. मेरे हिसाब से बहुत अच्छा रिसोर्स है। सिमिलरली एफएमबीडीए में मुझे ऐसा लगता है कि रफली 200 क्वेश्चंस के आसपास आपको यहाँ पे मिल जाएंगे कॉमन्स को हटा करके।
और अगर हम Management Accounting की बात करें तो यहाँ पे तो मेरे को लगता है 200 प्लस क्वेश्चंस आपको मिलेंगे। Management Accounting में यूनिक क्वेश्चंस मिलेंगे जो कि रेपिटेटिव नेचर के नहीं होंगे। एंड एसएफएम में भी ये नंबर 170 के आसपास जाना चाहिए या फिर 180 के आसपास जाना चाहिए। So again these are crazy numbers when it comes to MCQ practice. Institute को इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद कर रहा हूं मैं कि हाँ भाई आपने एमसीक्यू के लिए इंस्टीट्यूट, अ, अपने बच्चों के लिए कुछ सोचा है और सोचा है तो उससे उनको एग्जाम में फायदा होगा। अब इसमें ये डेफिनेटली क्वेश्चन आएगा स्टूडेंट्स के माइंड में कि एमसीक्यू आप बोल रहे हो, इतना एम्फेसाइज करा रहे हो, तो फिर एग्जाम में कैसे इसको तैयार करना है, क्या-क्या तैयारी करके जानी है और उससे क्या फायदा होगा हमारा। तो देखो मेरे को ऐसा लगता है कि एमसीक्यू 30 मार्क्स का जो है, अगर आप उसको ठीक-ठाक अटेम्प्ट करते हैं, there is a great chance कि आप उसमें 20, 22, 24 कुछ भी नंबर लेकर के आ सकते हैं। If you are able to score more than 20 in the MCQ part, then the chance of clearing the examination goes up substantially. And इसीलिए मैं चाहूंगा कि एमसीक्यू को लेकर के आप हल्के में काम ना करें। एंड आपको क्या-क्या कवर करना है वो अब मैं बता देता हूं। आपको इंस्टीट्यूट का जो नया वाला क्वेश्चन बैंक आया है जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है वो तो कवर करना ही है। इसके अलावा जो बिट क्वेश्चंस हैं उसको भी कवर करना है। पीटीपीज यानी कि पास्ट टर्म में जो भी 2022 Syllabus में एग्जाम्स हुए हैं उन सारे के एमसीक्यूज आपको स्टडी करने हैं। Now this is critical. ये सिर्फ 2022 Syllabus के लिए मैं बोल रहा हूं। सो 2016 Syllabus का आपको कोई भी चीज नहीं पढ़ना है। गिनती के 3 पेपर्स हुए हैं तो 3 पेपर्स को अच्छे से स्टडी करना है। इसके अलावा 3 पेपर्स के लिए इंस्टीट्यूट ने कभी 2 कभी 1 एमटीपीज भी लॉन्च किए थे, तो उन सारे एमटीपीज में भी जो भी क्वेश्चन, अ, जो भी एमसीक्यूज आए थे उनको भी आपको करना पड़ेगा। सो, इसको भी अगर हम देखें ना सिर्फ इन दो सेट्स को, पीटीपीज एंड एमटीपीज, तो यहाँ पे भी अच्छा खासा प्रैक्टिस है आपके लिए करने को। एंड उसके बाद में इंस्टीट्यूट की स्टडी मटेरियल के भी एमसीक्यू करने होंगे। हाँ मुझे पता है वहां पे बहुत सारी गलतियां हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, बट फिर भी इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल से भी काफी क्वेश्चंस आए थे इन द लास्ट टर्म, तो मुझे लगता है आगे भी आ सकते हैं, तो इनको कवर करना पड़ेगा। भैया अगर ये सब कवर कर ले तो क्या हमें फायदा होगा, ये क्वेश्चन जरूर आएगा। तो मैं आपको कह देता हूं, मेरे को लगता है 75% टू 80% क्वेश्चंस तो यहीं से फंस जाएंगे। So you will have your question bank, bit questions, PTP, MTP और इंस्टीट्यूट स्टडी मैट। मेहनत बहुत है करने को, लेकिन हाँ भाई इतना आपको करना पड़ेगा। इसके बाद आप बोलेंगे भैया बाकी क्वेश्चंस का क्या, तो यार बाकी के लिए मैं अब अपनी तरफ से एक गुड न्यूज आपके लिए लेकर के आ रहा हूं। एंड मेरी तरफ से गुड न्यूज ये है दैट हम एमसीक्यू के एक मेनिया बुकलेट बना रहे हैं, यानी MCQ Mania, ये जो एक वीडियो आपने थंबनेल देखा है इस पे बुकलेट्स भी बन रही हैं, that is already in process. तो हम बहुत तेजी से एमसीक्यू के बुकलेट्स बना रहे हैं जो कि हम जो 4 पेपर्स पढ़ाते हैं उन चारों के लिए आपको सबको फ्री में मिल जाएगा। जी कब तक मिलेगा भैया? तो मेरा इसमें अनुमान है कि अक्टूबर के मंथ में मिल जाना चाहिए and will gradually, uh, release this. तो कुछ सब्जेक्ट्स के पहले हो जाएंगे, कुछ के बाद में हो जाएंगे, but yes we will release the booklets. अब ये बुकलेट्स आप कहेंगे इनमें यूनिक क्या है, तो भाई अभी जो हम नंबर्स की बात कर रहे थे ना कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस हम कितने ले रहे हैं, तो भाई टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस अगर हम इंस्टीट्यूट के रिसोर्सेज को जोड़ भी दें तो किसी भी पेपर में 400-500 से ज्यादा क्वेश्चंस नहीं होंगे।
हम टारगेट लेकर के चल रहे हैं कि हम हर पेपर में आपको हजार के आसपास एमसीक्यूज दें। अब ऑब्वियसली हजार की मैं गारंटी नहीं दे रहा, लेकिन 800 से 1000 के बीच का हमारा टारगेट भी है। सो, हर एक पेपर में, whether it be paper number 8 cost accounting, paper number 11 FMBDA, paper number 12 Management Accounting और SFM which is strategic financial management, तो ये सारे पेपर्स में भाई हम आपको दे रहे हैं एमसीक्यू बुकलेट, सभी को देंगे। एंड ये एमसीक्यू बुकलेट में we will be capturing 800 to 1000 questions for every single paper. आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आएगा कि भैया एमसीक्यू का फिर प्रैक्टिस भी कराओगे क्या आप? तो इसका जवाब है हाँ, मैं एमसीक्यू का प्रैक्टिस कराऊंगा, लेकिन उसका एक डेडिकेटेड मैराथन होगा और वो मैराथन होगा in the month of November. इसके अलावा वो जो मैराथन होगा उसमें जरूरी नहीं है मैं अपनी ये पूरी बुकलेट सॉल्व कराऊं, तो I will take selected questions और उनको मैं मैराथन में कवर करूंगा। बट हाँ, एक डेडिकेटेड एमसीक्यू मैराथन होगा। सर कौन से पेपर के लिए होगा? तो मोस्ट लाइकली चारों ही पेपर्स के लिए होगा। So cost accounting MCQ marathon आएगा, FMBDA, MA and SFM सबके लिए एमसीक्यू मैराथन आने वाले हैं एंड आप उन सबका बहुत सारा फायदा उठा पाओगे। तो यार एमसीक्यू के लिए अब, अब इसे हम दीवानगी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? दीवानगी को ही वैसे इंग्लिश में मेनिया कहते हैं। सो बेसिकली मैंने आपको इंस्टीट्यूट के कौन-कौन से रिसोर्सेज से एमसीक्यू तैयार करना है वो बता दिया। इसके अलावा हम अपनी भी बुकलेट दे रहे हैं और एक एमसीक्यू मैराथन भी आएगा। So we have given you everything, आपको पूरा रूटीन बना करके दे दिया है आपको क्या-क्या करना है। अब कई बच्चे इसमें बोलेंगे ओहो टू मच टू कवर, तो मैं बता दूं 30% of your fate depends on only this much. तो अगर ये इजी भी है ना यार, एमसीक्यू कवर करना तो इजी होता है। सो अगर आप इतना सा एफर्ट डाल देंगे तो 30% की तैयारी आपकी हो जाती है। That I think is a brilliant thing to, uh, accomplish and मैं चाहूंगा कि आप इस काम में हाथों हाथ लगें। इसीलिए जो दिसंबर के लिए हम लोग सीरीज ऑफ अनाउंसमेंट्स लेकर के आ रहे हैं उसमें MCQ Mania की अनाउंसमेंट इतनी जल्दी आ गई है। आगे अब आप डेफिनेटली सोचे होंगे कि सर और भी अनाउंसमेंट्स आएंगी, तो हाँ कुछ और भी पिटारे हैं जो मैं खोलूंगा। मैंने आपको पहले ही बोला था दिसंबर टर्म के लिए हम कुछ बहुत ज्यादा करने वाले हैं, तो इस बार दिसंबर टर्म के लिए एक और मेनिया आने वाला है। क्या आएगा मैं थोड़े दिन में अनाउंस कर दूंगा, बट फिलहाल MCQ Mania आपके लिए ये रहा। I will see you in the next month. तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please, and please पढ़ाई करते रहिए। बाय।